Good morning brothers. इस वक्त मॉर्निंग हो रही है, इसलिए मैं आप लोगों को गुड मॉर्निंग से ग्रीट कर रहा हूँ। सो सॉरी, हो सकता है आप ये वीडियो थोड़ा सा लेट देखें। आई होप आपकी ऑनलाइन जर्नी बढ़िया चल रही होगी, कुछ ना कुछ आप ब्रेड एंड बटर अर्न कर रहे होंगे अपने परिवार के लिए, और यही मैं विश करता हूँ कि आप सबकी ऑनलाइन जर्नी हमेशा अच्छी चलती रहे और आप सही तरीके से पैसा कमाएं। तो कई सारे लोग इतने दिनों से मेरे पीछे पड़े हुए थे, आप लोगों को दिखाने के लिए कुछ दिनों पहले, या कह सकता हूँ एक मंथ पहले, मैंने Adsterra का अर्निंग चैलेंज की एक सीरीज़ चालू करी थी। एंड यकीन मानिए, this was the first time मैंने इस सीरीज़ के अंदर अपना सारा एक्सपीरियंस सब कुछ झोंका ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग आपको करके दिखा सकूं। और रिज़ल्ट आप सबके सामने है, बहुत अच्छे रिजल्ट्स हमको अचीव हुए। और आप सबके सिर्फ क्वेश्चंस ही क्वेश्चंस थे कि हम कैसे, मतलब सर आप मेरे को बताइए, भाई मेरे को आप बताइए कैसे आपने किया है। सिर्फ एक ही क्वेश्चन है, जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं मैक्सिमम बहुत कम लोग हैं जो भाई को दिल से प्यार करते हैं, दिल से मेरी बातों को समझते हैं, लेकिन बाकी जो मेजॉरिटी ऑडियंस है उनको चाहिए सिर्फ अर्निंग का सोर्स। और अगर आपकी यही विषय है तो मैं आज आपके सामने लेके आ गया हूँ Adsterra की कंप्लीट वीडियो आप लोगों के स्पेशल रिक्वेस्ट के ऊपर। And so sorry for the delay, काफ़ी दिन से अपने कुछ प्रोजेक्ट्स के अंदर मैं बिजी था, and I hope you understand. तो विदाउट अ डिले मैं सीधा लेके चलता हूँ अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। कल मैंने कम्युनिटी के ऊपर मैंने एक क्वेश्चन डाला था, एक पोस्ट डाला था, जिसमें मैंने आप लोगों से रिक्वेस्ट किया था कि please ask anything about ask Adsterra जो आप मेरे से पूछना चाहते हैं, और मैं कल की वीडियो में उसको आ, आपको सारे जो भी आप मेरे अंदर जो मुझे पता है मैं वो सारे आंसर्स आपको देने की कोशिश करूंगा। And I have received a lot of questions, thank you for your support and love, love you brothers. ठीक है, तो चलिए सबसे पहले जो लोग नहीं जानते Adsterra क्या होता है, Adsterra is a advertisement platform जहाँ पे कोई एक एडवर्टाइजर जाके अपनी एड्स को रन करवा सकता है और कोई भी एक पब्लिशर जाके अपनी वेबसाइट को मोनेटाइज करवा सकता है। तो आई होप ये तो सबको पता होगा। और बहुत सारे क्वेश्चंस हैं Adsterra के ऊपर लेके लोगों के बीच में कि क्या Adsterra पेमेंट देता है, क्या Adsterra लेजिट है, क्या Adsterra, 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 हर जगह Adsterra, Adsterra हो रखा है। देखिए, in my opinion after AdSense अगर कोई लेजिट प्लेटफॉर्म है तो वो है Adsterra, बशर्ते आप ढंग से काम करेंगे तो।
तो अगर आप ढंग से काम करेंगे तो I am sure कि Adsterra आपको अच्छी खासी अर्निंग करके देगा। एंड बस एक ही उसका रिक्वायरमेंट है लाइक एनी अदर एडवर्टीजमेंट या पब्लिशिंग प्लेटफॉर्म कि आप जो उनका पब्लिशर है वो फेयर है और वो सही तरीके से पैसा अर्न करता है। सेल्फ क्लिक सेल्फ क्लिकिंग या फिर किसी सॉफ्टवेयर या टूल्स या एक्सटेंशंस का यूज़ नहीं करता पैसा कमाने के लिए, जैसा कि कुछ लोग प्रीच कर रहे हैं आजकल यूथ को। और मैं बिल्कुल भी यूथ को रिकमेंड नहीं करता कि आप इस तरीके से पैसा कमाएं। थोड़ा सा पैसा लेट आएगा, लेकिन जो बीच में आपका लर्निंग कर्व होगा उससे आप कभी भी कभी भी पैसा कमा सकते हैं। And one more thing before proceeding to the video, इस वीडियो को आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि पूरी वीडियो देखिएगा। मैंने सारे क्वेश्चंस के जवाब देने की कोशिश की है एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। एंड आप लोगों का प्यार काफ़ी मिला है। यूट्यूब पे हमने जब शुरुआत करी थी तो मुझे नहीं पता था कि इतने लोग लोगों तक मेरी बातें पहुंच पाएंगी, इतने लोग मुझे समझ पाएंगे, और जो आप लोगों ने प्यार दिया है थैंक यू सो मच। तो चलिए अब सीधा आ जाते हैं क्वेश्चंस के ऊपर। तो ये कल मैंने कम्युनिटी का पोस्ट किया था, जिसके दिल में जो भी सवाल हो Adsterra को लेकर कमेंट्स में डाल दो, डिस्कस करूंगा कल वाली वीडियो में, यानी इस वीडियो के अंदर। तो चलिए चलते हैं सॉर्ट बाय न्यूएस्ट फर्स्ट और नीचे से ऊपर की तरफ चलते हैं। ओके ब्रो, क्या Adsterra में सच में अर्निंग होती है? जिसने मेरी अभी तक, मैं आपको दिखा देता हूँ, जिसने मेरे अभी तक पेमेंट प्रूफ नहीं देखा है तो वो इस प्लेलिस्ट में जा सकता है। प्लेलिस्ट के अंदर मैंने एक Adsterra का पूरा का पूरा अर्निंग सीरीज़ का प्लेलिस्ट बनाया, नहीं तो ये वीडियो है जिसके अंदर क्लियरली लिखा हुआ है payment proof one month one month earning experiment for Adsterra. तो पेमेंट प्रूफ मैंने डाल रखा है, जिसको लगता है अर्निंग नहीं होती है वो इसके अंदर जाके अर्निंग को चेक कर सकता है। क्या Adsterra और एडसेंस एक ब्लॉग पे यूज़ कर सकते हैं? कोई मसला तो नहीं होगा? बिल्कुल यूज़ कर सकते हो यार। मेक श्योर कि Adsterra और एडसेंस के जो भी कोड्स हैं, आप बैनर एड्स या फिर जो आ, आपके 320 बाई टू टू फिफ्टी पिक्सल्स वाले बैनर एड्स हैं या फिर कोई और बैनर है और भी बड़ा, तो ऐसे एड्स को आप एडसेंस के साथ ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। बस in my experience do not use social ads और ऐसे किसी सोशल बार जो है या पॉप अंडर वाली एड्स हैं उसके साथ मैंने सुना है कि काफ़ी यूज़र्स को दिक्कत आई है। एंड क्योंकि because Google consider these type of ads as malware, तो इन एड्स से बचा जाए। बाकी बैनर एड्स को आप डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं। मेरे एक्सपीरियंस में मुझे नहीं लगता कि कोई भी दिक्कत आपको आने वाली है। ब्रो अगर सच में अर्निंग होती है तो प्योर मेथड जरूर बताइएगा, will wait for your video.
मंथली दो, ठीक है, पहले इस क्वेश्चन को ही रिजॉल्व कर देते हैं। सच में अर्निंग होती है तो like I said payment proof वाला वीडियो शॉर्ट के अंदर मैंने डाला हुआ है, पेमेंट प्रूफ जाके देख सकते हैं। अर्निंग तो सच में होती है यार, क्योंकि मैंने प्रूफ आपको दिया है, अर्निंग तो हुई है। एंड कोई pure method, what do you mean by pure method? अब अब आता है कि अर्निंग हुई कैसे है। देखो यार, इस दुनिया में कुछ भी फ्री नहीं है। अगर आप शॉर्ट टर्म में पैसा, अब जैसे कि वन मंथ का अर्निंग चैलेंज है, अगर मैं अगर ये चाहता कि सारी की सारी ऑर्गेनिक चीज़ों से मैं अर्निंग करके आपको दिखा दूं तो ये पॉसिबल नहीं हो सकता था, बिकॉज ऑर्गेनिक के लिए इतना traffic आपके पास होना चाहिए आपको। बट आपको क्या करना है इसके अंदर, जो मैंने मेथड जो मैंने मेथड अप्लाई किया इसके ऊपर, दैट वॉज रेप्यूटेड सोर्सेज से अच्छा traffic लिया, थोड़ा बहुत ऑर्गेनिक मेरे पास था, उन दोनों को मिक्स किया, एड्स की प्लेसमेंट अच्छे से की और रिजल्ट आपके सामने है। बाय गॉड्स ग्रेस अभी तक तो रिजल्ट ठीक रहा था, ठीक है, अभी तक है अभी, ठीक है। तो उसके बाद अर्निंग तो होती है और मेथड ये है कि like this is one of my site, आपको इस वीडियो के अंदर काफ़ी कुछ ब्लर दिखेगा तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, because due to the reasons आप लोगों को अच्छे से पता है क्यों ब्लर दिखेगा, बाकी आप लोगों को मैं समझाने की पूरी कोशिश करूंगा। Like this is one of my site, इसके अंदर आप देख सकते हैं कि मैंने Adsterra के बैनर एड्स को प्लेस किया हुआ है और ये बैनर एड्स हैं जो कि बस मैं यही यूज़ करता हूँ यार, नो पॉप अंडर नथिंग, बस बैनर एड्स को ही यूज़ करता हूँ और बैनर एड से ही आपकी काफ़ी अच्छी अर्निंग हो जाएगी, ट्रस्ट मी, क्योंकि जब मैंने करी है तो आप भी कर सकते हैं। तो ये तो हो गया तरीका मेरा कि मैं कैसे करता हूँ। अब आप कहेंगे अर्निंग करने के लिए क्या करते हो, traffic लाने के लिए क्या करते हो, तो उसके लिए सबसे पहले मेरे को आपको समझाना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं बाकी क्वेश्चंस अभी पढ़ लेता हूँ, क्योंकि ऊपर traffic के सोर्स के बारे में भी क्वेश्चंस हैं, तो उसी में चल के मैं आपको वो traffic के सोर्स भी बता दूंगा। तो आपका आई गेस प्योर मेथड जो आप मेरे से पूछ रहे हो, आ, मैं सिर्फ बैनर एड्स का यूज़ करता हूँ, बाकी traffic वाला अभी मैं आपको थोड़ी देर में बता देता हूँ। अर्निंग्स, यस सच में अर्निंग्स होती है, मंथली 200-300 डॉलर हो जाए तो काफ़ी है भाई। जैसा स्पेंड करोगे, जिस हिसाब का traffic लेके आओगे, उसी हिसाब से डॉलर बनेंगे, माइनस द एडवर्टीजमेंट कॉस्ट। तो 200-300 अगर आपको हज़ार डॉलर किसी के दिखते हैं तो उसका अर्निंग यही समझ के चलिए आप 500-600 डॉलर या कभी कभार 400 डॉलर यही अर्निंग होता है। आर्बिट्राज का मतलब क्या होता है? जो आपने रेवेन्यू कमाया माइनस द एडवर्टीजमेंट कॉस्ट, जो बचा वो आपका profit. ये एक सिंपल सी मैथ्स है और इसको समझ ना आए किसी को, ये मेरे को ऐसा लगता नहीं है। तो सिंपल मंथली 200-300 डॉलर्स ही आदमी 500 डॉलर 600 डॉलर ही बना पाता है, ठीक है। ब्रो इस वीडियो का वेट कर रहे हैं पिछले एक यार, थैंक यू सो मच, आप लोगों को मैंने इतना वेट करवाया और आप लोगों ने इतनी शिद्दत से इस वीडियो का वेट किया, thank you so much for that, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। अपने क्वेश्चंस यहाँ डाल दीजिए तो मेरा ही कमेंट है। Traffic सोर्स बताएं फेसबुक के अलावा।
एंड ट्विटर से traffic लाने की। टू बी वेरी फ्रैंक इस एक्सपेरिमेंट के लिए मैंने ट्विटर से कोई traffic नहीं लिया था। मेरे दो ही सोर्स थे, एक था फेसबुक एड्स, एक था गूगल एड्स। सिर्फ मैंने दो ही प्लेटफॉर्म्स को यूज़ किया था, गूगल एड्स, फेसबुक एड्स, और बाकी मैंने एड नेटवर्क्स इसलिए यूज़ नहीं किया था क्योंकि जो मैं एक्सपेरिमेंट करता रहता हूँ उसके अंदर आपने देखे होंगे मिक्स्ड रिजल्ट्स मिलते हैं। तो मुझे एक चीज़ की तो श्योरिटी है, या तो अगर आपका traffic सोर्स सही नहीं है तो वो आपका पब्लिशिंग अकाउंट जिसमें आप ऐड पब्लिश कर रहे हैं वो अकाउंट, चाहे वो किसी का भी हो, चाहे वो एडसेंस हो, चाहे वो Adsterra हो या कोई और नेटवर्क क्यों ना हो, वो ज़रूर रिस्क पे होता है। तो मुझे ऐसा रिस्क नहीं लेना था because one month का अर्निंग चैलेंज था और मैं वो ऐसा रिस्क ले नहीं सकता। तो I wanted to make sure कि traffic जो है लेजिट सोर्सेज से है। तो मैंने इस अर्निंग चैलेंज के लिए दो सोर्सेज यूज़ किए थे, दैट इज़ गूगल एड्स और फेसबुक एड्स। और यकीन मानिए सिर्फ इस एक्सपेरिमेंट के लिए नहीं, इससे पहले भी मैंने काफ़ी सारे गूगल एड्स और फेसबुक एड्स को यूज़ करता रहा हूँ। आज से नहीं, पिछले एक साल से कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे इतना पता है यहाँ से जो traffic सोर्स आता है वो लेजिट होता है और अगर आपकी स्ट्रेटेजी सही है तो आपको पैसा कमा के भी बहुत अच्छे से देगा। भाई आप कौन सा एड फॉर्मेट यूज़ करते हो? Like I told you, I only use banner ads. Banner ads के अलावा मैं कुछ भी यूज़ नहीं करता हूँ। पॉप अंडर और ये सब मैं अभी तक मैंने ट्राई नहीं किया है, आगे कभी ट्राई करूंगा तो मैं बिल्कुल आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, बट फिलहाल जो मैंने यूज़ किया है आप लोगों के सामने क्लैरिटी रख दी है, that is only the banner ads. और कौन सी गलती नहीं करनी है इस नेटवर्क में, बिल्कुल बता दिए है यार आपको। ऐसा traffic सोर्स अगर आपको लगता है एक परसेंट भी कि वहां से रिस्क है, मैं एक्सपेरिमेंट अपने पैसे खर्च करके क्यों करता हूँ? अपने पैसे खर्च करके एक्सपेरिमेंट मैं इसलिए करता हूँ ताकि आप लोगों को पता चले कि क्या रिजल्ट्स आ रहे हैं। जो हवा बनी हुई है मार्केट में, जो कुछ यूट्यूबर्स ने उसको इतना प्रमोट किया हुआ है just for the video content, उसके बाद चाहे एडवर्टाइज जो पब्लिशर है उसका अकाउंट रहे या ना रहे, उससे किसी को भी कोई राब्ता नहीं होता। बट मैं चाहता हूँ कि एक ट्रांसपेरेंट एनवायरनमेंट बना रहे पब्लिशर के लिए, आप लोगों के लिए, जो लोग सीखते हैं वीडियोस को देख देख के और उसके बाद अपना स्मार्ट डिसीजन ले सकें कि क्या मेरे को इस प्लेटफॉर्म को यूज़ करना है। हालांकि traffic सस्ता ज़रूर होता है, लेकिन सस्ती चीज़ के साथ हमेशा रिस्क आता है। ये मेरा लाइफ का एक्सपीरियंस है। तो अगर आप रिस्क लेने को तैयार हो, इसीलिए मैं सबको कहता हूँ एट योर ओन रिस्क। अगर आप करना चाहते हो तो अगर अकाउंट कल खोड़ता है तो मुझे प्लीज़ गाली ना बकिएगा, क्योंकि मेरा काम है सिर्फ एक चीज़ को रन करना, उसको दिखाना रिजल्ट्स, उसके बाद स्मार्ट डिसीजंस आप लेना। हो सकता है एक्सपेरिमेंट और भी कई तरीकों से किया जा सकता है, बट जो उस वक्त मुझे समझ आया, क्योंकि एक्सपेरिमेंट फ्री में नहीं होते हैं और आपको भी पता है सबके पास जितना भी पैसा है, किसी के पास आज है कल नहीं है, कल होगा, बट जो भी पैसा है उसकी वैल्यू हमेशा करनी चाहिए, ऐसे हम वेस्ट नहीं कर सकते। एक्सपेरिमेंट कुछ हद तक मैं चाहता हूँ कि हम जो लगाता भी हूँ पैसा तो उससे क्लैरिटी हो जाती है। कुछ लोग कमेंट में लिखते हैं ये पाँच डॉलर से बताओ जी, आ, आपको ये टेस्ट कर लिया, पाँच डॉलर से होता ही है। यार पाँच डॉलर इज़ इनफ।
एक एक्सपेरिमेंट करने के लिए। आप उसका रिजल्ट आगे दो जीरो लगा लो, तीन जीरो लगा लो, मल्टीप्लाई कर लो, मैथ्स कर लो यार। उसके बाद आपके भी तो खुद के पैसे हैं, आप खुद लगा के एक्सपेरिमेंट करिए। एक अगर मैं इनिशिएटिव ले रहा हूँ, आपको एक्सपेरिमेंट करके दे रहा हूँ, तो आपका आपका ये ड्यूटी बनता है कि आप उससे पॉजिटिव चीज़ ग्रैब करिए। उसमें कमियां या नुक्स तो कोई भी निकाल सकता है, अगर आपको निकालना है तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ये आपके चार सवाल थे अजय जी, और ये मैंने कर दिए हैं यहाँ पे। इनको जो भी मेरे जो मेरी नॉलेज थी उसके अकॉर्डिंगली आंसर करने की कोशिश करी है मैंने। ब्रो कोई ऐसा Adsterra मेथड बताओ जिससे अकाउंट बैन ना हो। भाई अगर ये मुझे पता होता Adsterra क्या कोई भी पब्लिशिंग अकाउंट, अगर आपका ट्रैफिक सोर्स जेन्युइन है, आपकी नीयत साफ है, आपको पता है, जो आप आपके दिल में पता चल जाता है। इंसान की सबसे बड़ी खूबी ये है कि जब वो कोई भी काम करता है, कोई भी एक्शन लेता है, तो उसको अंदर पता होता है कि इज इट राइट और रॉन्ग। अगर आप आंख बंद करके देखते हैं और सोचते हैं, अगर आपको लगता है कि ये नहीं ये राइट है, इससे किसी का भी हार्म नहीं हो रहा है, तो डेफिनेटली यकीन मानिए यार, ये कंपनीज आपको लूटने के लिए नहीं बैठी हैं। दीज आर लेजिट कंपनीज. अगर पेमेंट दे रही है ना तो these are legit companies. But ये आपसे क्या डिमांड करती है? आपसे डिमांड करती है कि आप बिल्कुल ट्रुथफुलनेस के साथ, आप बिल्कुल मतलब जो एक होता है ना आइडल पब्लिशिंग नेटवर्क को यूज़ करने के लिए जो कैंडिडेट इनको चाहिए होता है कि वो सच्चाई से इसको नेटवर्क को यूज़ करे, कोई इसमें झोल झपाला ना करे या कुछ भी मतलब घोटाला करने की कोशिश ना करे, तो अकाउंट बैन नहीं होगा। ये मेरा एक्सपीरियंस है। बाकी बहुत से लोग हैं, आप खुद सोचो यार, अगर मैंने बाद में फिर से रिपीट करता हूँ, पिछले वीडियोस में मैंने इसको रिपीट किया, आप एक एडवर्टाइजर हैं, आपने किसी कंपनी को एड्स दिए हैं अपनी कि यार प्रमोट करो ताकि मेरे पास कस्टमर है, बट आपने क्या किया, किसी यूट्यूबर के या फिर किसी एक इन्फ्लुएंसर की बातों में आके आपने क्रोम के एक्सटेंशन डाल लिए और उसके बाद वो एक्सटेंशन क्या कर रहा है, उस ऐड को खुद खोल रहा है, सेल्फ क्लिक कर रहा है, और उसके बाद आप एक्सपेक्ट करते हैं कि आपके अकाउंट्स बैन ना हो। यार ये सब कंपनियां, सॉरी फॉर माई लैंग्वेज, ये सब कंपनियां फुद्दू थोड़ी बैठी हैं यार। अगर इन्होंने इतनी बड़ी मल्टी मिलियन डॉलर की कंपनी ये चला रहे हैं तो क्या इन्होंने टेक्नोलॉजी के ऊपर इन्वेस्ट नहीं किया होगा? आपका झोल, आपका घोटाला कुछ महीने के लिए चल सकता है, बट वो सस्टेन आप नहीं कर सकते, कभी ना कभी तो पकड़े जाओगे और अकाउंट भी बैन होगा। तो ऐसा काम करना कि शुरू में कम कमा लो, धीरे धीरे अपनी अर्निंग पे जब आपको कॉन्फिडेंस हो जाए, सही तरीके से करोगे तो आई होप अकाउंट बैन नहीं होगा, ठीक है। I have a Facebook page over 150k followers but no earnings. My impressions are 16,000 plus. Brother, impressions doesn't matter. Impression के ऊपर के एक्शंस मैटर करते हैं। क्या आपके पोस्ट में इतना दम था कि लोगों ने उसमें एंगेज किया, एंगेज किया, क्लिक किया, वेबसाइट के ऊपर गए? इंप्रेशन से क्या मतलब होता है? इंप्रेशन नहीं, एंगेजमेंट आपको देखना है। अगर 16,000 इंप्रेशंस हैं और उसमें से अगर 50% यानी कि 8,000 लोग भी आपके नेटवर्क के ऊपर, आपके वेबसाइट के ऊपर गए हैं, तो आपकी असली अर्निंग मायने होगी। आपको ये खुद स्मार्टली फिगर आउट करना पड़ेगा लोग क्या देखना चाहते हैं।
फेसबुक एड्स पे इतना पैसा गवाया है मैंने, आप सोच भी नहीं सकते हैं। फेसबुक एड्स पे जो जनता को चाहिए वो आपको समझना पड़ समझना पड़ेगा। आपके पेज की जो ऑडियंस है, पहली बात तो उनका इंटरेस्ट समझिए आप। फेसबुक के मेटा के अंदर एनालिटिक्स हो जाइए, उनके इंटरेस्ट को समझिए। उन पहले आप देखिए कौन है, किस एज कैटेगरी के लोग मेरे पेज पे जुड़े हुए हैं, क्या वो आदमी है, क्या वो वीमेन है, कौन है वो लोग, क्या वो चाहते हैं, ये सब इंटरेस्ट जब आप समझेंगे उसके बाद ही आपका एक पेज आपको पॉजिटिव रिजल्ट ला के दे सकता है। ये सब कुछ नहीं है यार, नंबर्स इंप्रेशंस आ गए, सब कुछ हो गया, वेल एंड गुड, मैं भी एड्स रन करता हूँ, बट एंगेजमेंट एवरीवेयर, किसी भी फील्ड में आप चले जाओ लाखों की भीड़ है, बट जो उनका आपको क्या कहते हैं इंटरेस्ट जब तक आप अपनी तरफ अट्रैक्ट नहीं करोगे ना, तब तक वो ऑडियंस का कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है भाई, आप शॉर्टकट ना बताएं बल्कि एक प्रॉपर वे बता दें जिससे बिना इन्वेस्टमेंट के एड्स से अर्निंग शुरू कर दें। बिना इन्वेस्टमेंट के ब्रदर, आप बिना इन्वेस्टमेंट के आप ये सोच के चलिए, आ, आप वो बात कह रहे हैं कि आपका एक ब्लॉग है, उस ब्लॉग के ऊपर आपने इतना अच्छा कंटेंट डाला है, कीवर्ड रिसर्च करी है, डोमेन जो आपने ले रखा है वो एक प्रॉपर मैच वाला डोमेन है, इसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा। ऑर्गेनिक के ऊपर काम करेंगे तो काफ़ी चीज़ मेरे को आपके साथ शेयर करनी पड़ेगी, अदरवाइज अर्निंग होना तो मुश्किल ही है। तो वो डोमेन एग्जैक्ट मैच है, उस पर कंटेंट उसी नीश का डाला हुआ है और लोग उसके ऊपर आ रहे हैं। आपका मंथली traffic मिनिमम दस हज़ार तो है, तब जाके आप कह सकते हैं कि बिना इन्वेस्टमेंट के मैं Adsterra से पैसे कमा सकता हूँ। बट आजकल सब सिर्फ सबको पैसा कमाना है, लेकिन मेहनत किसी ने नहीं करी है। बस बिना मेहनत के मुझे नहीं पता कहाँ पे पैसा मिलता होगा। अगर किसी को पता है तो प्लीज़ कमेंट में बताइए यहाँ पे बिना मेहनत के पैसा मिलता है, तो मैं भी शायद, मैं तो नहीं करूँगा, बाकी जो मुझे फॉलो करते हैं, जो मेरे से जुड़े हैं, वो कमेंट पढ़ के कर सकते हैं अगर उनका दिल कहे तो। बाकी मैं इससे ज़्यादा क्या बोलूँ आपको, चाहे एक मंथ लग जाए, एक मंथ में यार आप लोग बताओ अर्निंग करने की सोच रहे हो, मतलब वो लोग पागल बैठे हैं जो सालों सालों की मेहनत करते हैं, जो जॉब भी करते हैं साथ में मेहनत भी करते हैं उस सपने को लेके कि मैं परिवार की ज़रूरतों को पूरा करूं, तब जाके ये सब काम होता है। भाई हर चीज़ में मेहनत लगती है, बहुत मेहनत। चैलेंज वाली वीडियो जल्दी डालो भाई, उसी के ऊपर बात हो रही है यार, उसी के लिए क्वेश्चंस पूछे थे मैंने आपसे। दो वन चैलेंज वन मंथ ये लिखना चाह रहा था, वन मंथ चैलेंज में Adsterra से पे आउट का एक बिगनर कैसे निकाल सकता है, कोई शॉर्टकट मेथड? भाई I do not support shortcuts, जो भी है शॉर्टकट तो यही है, पैसा दो traffic लाओ और जो बीच में आपका मार्जिन बचता है वही आपकी अर्निंग है, यही शॉर्टकट है। इससे ज़्यादा मुझे कुछ पता नहीं है, क्योंकि मेरा पीसी कल डेड हो गया था, मदरबोर्ड क्रैश हो गया है भाई, अब पैसे भी नहीं है, मुझे Adsterra से अर्न करना है, प्लीज़ असली मेथड बताओ प्लीज़। असली मेथड यही है ब्रो, traffic लाओ अर्न करो। अभी मैं traffic के ऊपर भी पूरी क्लैरिटी देता हूँ, कैसे आता है कहाँ से आता है।
तो ठीक है, कोई है traffic वाला क्वेश्चन? चलो मैं अभी अभी क्या करता हूँ, बीच में क्वेश्चंस रोक के मैं सीधा दिखाता हूँ आपको traffic. Traffic का आप पूछ रहे थे तो सबसे पहले मैं क्लैरिटी करने की कोशिश करता हूँ। आपको मैंने ऐड दिखा दिया, this is one of my website. अब आप इसके अंदर देखिए, मैं इसके अंदर फिल्टर लगा देता हूँ, यहाँ मैं फिल्टर लगाता हूँ लास्ट मंथ का, जुलाई का लगा देते हैं, एक जुलाई से लेके इकतीस जुलाई का फिल्टर लगा देता हूँ। इससे आपको ये पता चल जाएगा कि एक्चुअल में ऑर्गेनिक traffic क्या है। सर्च कंसोल है, किसी को नहीं पता, तो ये एक्चुअल का traffic है। चार हज़ार लोग एक्चुअल में मेरी वेबसाइट के ऊपर है, उनको मैंने Adsterra की एड सर्व करी चार हज़ार लोगों को, ठीक है। अब ऐसी मेरे पास बहुत सारी वेबसाइट्स है, बहुत सारी है। Due to the limitation of time and privacy मैं हर चीज़ आपको नहीं दिखा सकता, बट ये एक वेबसाइट का एग्जांपल मैं ले रहा हूँ। ये जो है चार हज़ार लोग आए एक महीने के अंदर, इतने क्लिक्स आए मेरे पास। और एवरेज पोजीशन आप अगर देखेंगे तो इसके अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये ऑर्गेनिक की हेल्प से फर्स्ट पोजीशन, थर्ड पोजीशन, ये सब तो मेरी पोजीशन रही है। फर्स्ट पोजीशन पे भी मैं रैंक कर रहा हूँ, ठीक है। तो आगे आने वाले टाइम में ये वेबसाइट ऑर्गेनिक तरीके से मेरे को काफ़ी सारा पैसा कमा के देगी। तो ये तो हुई मेरी ऑर्गेनिक की मेहनत जो आप देख सकते हो। बट इतने traffic से मैं ज़्यादा पैसे नहीं कमा सकता। हंड्रेड डॉलर्स का अगर आपका टारगेट है पर डे का, तो आपको कुछ ना कुछ तो इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। आप लेट से मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैं कौन से टूल्स को प्रेफर करता हूँ टेस्टिंग के लिए, एक्सपेरिमेंट्स के लिए। तो मैं सारे पब्लिशिंग नेटवर्क्स या एड नेटवर्क्स को मैं यूज़ करके आपको दिखाता हूँ, बट मैं कभी भी अपने पर्सनल प्रोजेक्ट्स में उन नेटवर्क को यूज़ नहीं करता, because उनके साथ कुछ पॉजिटिव है तो कुछ नेगेटिव भी जुड़ा हुआ है और रिस्क है, that means. और जहाँ रिस्क है मैं उसमें हाथ नहीं लगाता, चाहे पॉइंट समथिंग परसेंट का भी रिस्क है तो मैं बिल्कुल रिस्क नहीं ले सकता अपनी earnings के साथ। तो what I suggest कि मैं सिर्फ गूगल एड्स और अपना फेसबुक एड्स, इन्हीं दो चीज़ें। भाई ये मेरा गूगल एड्स का बिलिंग कंसोल है, मैंने खोल के दिखा रखा है, इसके अंदर आप देख सकते हो these are the monthly payments that I pay to Google. ये इंडियन रुपीज़ है, ये हो गया ग्यारह हज़ार, इक्कीस हज़ार, तैंतीस हज़ार, बीस हज़ार, बाईस हज़ार। तो अगर इतने पैसे मैं गूगल एड्स पे दे रहा हूँ तो that is I am the avid user. और इस मंथ की पेमेंट बाकी ये सब है अपना गूगल एड्स का। और फेसबुक एड्स से मैं traffic को फेच करता हूँ। ये फेसबुक ऐड का मैं एक कैंपेन आपको दिखा देता हूँ। इसमें मैंने लगभग सात हज़ार इंडियन रुपीज़ लगाए थे और इसके अंदर मेरे को जो एंगेजमेंट, अभी एक भाई कह रहा था मेरी पोस्ट के इंप्रेशंस इतने आए, इक्यावन हज़ार मुझे इंप्रेशंस आए, लेकिन एंगेजमेंट सिर्फ इतना था। तो अगर एंगेजमेंट इतना था तो आप समझ सकते हैं कुछ यूजर्स यहाँ से भी मेरे को मिल गए थे। जो चालीस पचास हज़ार का traffic है वो मैं ऐसे ऐसे ही पुल करता हूँ। तो इसके अंदर सात हज़ार रुपये मैंने यहाँ लगा दिए, सात हज़ार ऑलमोस्ट आपके हो गए कितने, हंड्रेड डॉलर्स यहाँ लगा दिए मैंने। लेकिन अगर आपको हंड्रेड डॉलर्स यहाँ लगाए हैं और यहाँ पे भी मैं कुछ two hundred three hundred dollars का इन्वेस्ट करता हूँ पर मंथ, तो अगर आप <coughs> तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ डॉलर्स लगा के हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ डॉलर्स कमा सकते हैं, दो हज़ार डॉलर्स कमा सकते हैं। तो यही एक एक्चुअल वे में आर्बिट्राज हो गया आपका। प्लस कुछ ऑर्गेनिक traffic मेरा है। तो ये सब मिली जुली चीज़ें करके अब आप मान के चलिए मेरा टोटल खर्चा अगर मैं अंदाज़ा लगाऊँ तो एक मंथ के अंदर मैं मान के चलूँ तो मैं 500 डॉलर का लेके चलता हूँ और उसमें मैंने कमाए 2000 डॉलर्स तो 1500 डॉलर्स की मेरी कमाई हो जाती है। और 1500 डॉलर्स आपका कितना हो जाता है? एक लाख रुपए के आसपास पर मंथ हो जाता है विच इज़ गुड ये सिर्फ़ एक नेटवर्क की बात मैं कर रहा हूँ, मैं और नेटवर्क्स पे काम करता हूँ। तीन चार नेटवर्क्स पे काम करता हूँ, सबके चैलेंज लेके आऊँगा। अगला टारगेट आई आई होप कि मैं एडसेंस के ऊपर आप लोगों के साथ एक्सपेरिमेंट शेयर करने वाला हूँ। एक महीना करेंगे पूरा, देखेंगे जेन्युइन तरीके से जेन्युइन तरीके से। कोई इसमें झोल झपाला या घोटाला मैं नहीं करता हूँ। जेन्युइन तरीके से हम ये करेंगे। तो ये तो होगी traffic के ऊपर क्लैरिटी पूरी क्लैरिटी है इसमें traffic के ऊपर। ये ऐसे मैं फेच करता हूँ, बिना पैसा लगाए आप कैसे बिज़नेस करोगे मुझे नहीं पता। और ऑर्गेनिक पे भी मैं मेहनत कर रहा हूँ, ऑर्गेनिक के रिजल्ट्स आपके सामने है। ये एक वेबसाइट है। और बाकी आ, आप कहेंगे कि एड्स का क्या रिस्पॉन्स आता है, क्या एड्स से क्या होता है। एड्स का रिस्पॉन्स मैं दिखा देता हूँ। ये मेरी एक वेबसाइट है जिसके ऊपर ये रियल traffic चल रहा है। अगर आप 200 मान के चलो आधे घंटे में तो 400 एक घंटे में होता है और 24 घंटे में कितना हो गया आपका। गाना और दिखा देता हूँ, अपने पास और भी चीज़ें हैं यार। ये वेबसाइट है, अब इस वेबसाइट के ऊपर आप देखिए इसका लाइव traffic आपको दिख जाएगा। इसका लाइव traffic और डबल चल रहा है, ये 400 के आसपास चल रहा है। ऐसी और भी वेबसाइट है जिसमें मैंने ऐड रन किया हुआ है। तो अब आप देख सकते हैं मेरे पास traffic ऐसे आता है कि कुछ ऑर्गेनिक आ रहा है, कुछ मैंने एड्स के थ्रू प्लेस कर रखा है। यानी कि अगर मेरे पास इतना traffic है तो मैं ज़रूर एड्स प्लेस कर सकता हूँ। तो अब आपको वो देखना है आपकी पॉकेट क्या अलाउ करती है, आप कितना इन्वेस्ट कर सकते हैं। और ये मैंने सब कुछ डैशबोर्ड अपना खोल के सारी क्लैरिटी मैंने देने की कोशिश करी है। कुछ पैसा लगा के आप उसमें से बचत करने की कोशिश करते हैं। हाँ, ऐसा भी होता है कि कुछ महीनों में आपने लेट से 500 डॉलर खर्च किए तो सिर्फ हज़ार ही डॉलर रिकवर हुए हैं। कुछ महीनों में ऐसा होता है कि तीन हज़ार डॉलर आ गए। दिस इज़ अ गेम, है ना, हम आप जो करते हैं। बट कोशिश ये करनी है कि ब्रेक इवन तो रहे, 500 लगा के 500 तो कमानी ही है, 500 से नीचे नहीं जाना है, लॉस नहीं करना है। बट शुरुआती दिनों में मुझे लॉस भी होता जब मेरे को सही गाइडेंस नहीं थी और जब मैं अंधाधुन किसी की बातें सुन के सिर्फ इन्वेस्ट कर देता था, तो ये मेरे साथ बहुत दिक्कत हुई थी। आई होप कि थोड़ा बहुत यहाँ पे कुछ आपको क्लैरिटी हो गया होगा कि मैं क्या काम करता हूँ, कैसे काम करता हूँ, ठीक है। और ठीक है भाई, इसका सवाल का जवाब काफ़ी सारे क्वेश्चन है, प्लीज़ बेयर विद मी, सारे क्वेश्चन सुनिएगा, वीडियो पूरी देखिएगा। आई रिक्वेस्ट, मैं आपके लिए काफ़ी मेहनत कर रहा हूँ और टाइम निकाल के मेरे को ये वीडियो आज बनानी ही पड़ी बिकॉज काफ़ी यूजर्स इतना गुस्सा हो रहे थे, टेलीग्राम पे भी थोड़े से ऐसे मैसेज कर रहे थे कि आपको डालनी नहीं है, हम आपको जेन्युइन समझते हैं। तो सिर्फ आपके लिए टाइम निकाल के मैं वीडियोज़ लेके आया हूँ, ठीक है। बाकी भी इतना ज़रूर कहेगा कि चाहता हूँ कि उस अर्निंग को जल्दी से जल्दी शेयर करो, आप इसको फोकस में रख के कुछ ऐसा सिखा दें। ब्रदर यही सिखाया है, ऑर्गेनिक आप देख रहे हो, ऑर्गेनिक मेरे वो सिर्फ एक वेबसाइट मैंने दिखाई है, चार हज़ार यूज़र्स उस पर पर मंथ आ रहे हैं, किसी पे पाँच हज़ार यूज़र्स पर मंथ आ रहे हैं, रैंकिंग मेरी अच्छी है उसके अंदर, तो उसके लिए ऑर्गेनिक के लिए तो आपको काम करना ही पड़ेगा। कल को मेरे पास पैसे ना रहे तो एटलीस्ट मेरे घर की दाल रोटी तो चलती रहेगी, बिकॉज ऑर्गेनिक traffic मेरा काफ़ी अच्छा आ रहा है। ऑर्गेनिक traffic पे काम करिए। चार हज़ार से मेरा जो अगला टारगेट है उसको एटलीस्ट दस हज़ार करना है, पचास हज़ार करना है, एक लाख करना है, तो आपको, आप खुद हिसाब लगा सकते हैं यार, हर चीज़ मुझे समझाने की ज़रूरत नहीं है। God has given you brain also, जो मेरे पास है वो आपके पास भी है। आपको बस फिगर आउट करना है कि ये मैंने सिर्फ आपको एक डायरेक्शन दे दी कि मैं क्या करता हूँ, आपको समझा दिया मैंने, ठीक है। और sir I have never created, I have created A P K downloading website on Blogger, theme pure A P K, so tell me the best and high C P M native banner. Brother high C P M का मतलब ये होता है कि किस कंट्री से विजिटर आपके पास आ रहे हैं, तो सी पी एम उसके बेसिस पे आपको मिलता है सी पी एम। आप नेटिव बैनर बिल्कुल आप यूज़ करिए, आई ऑलवेज सजेस्ट कि बैनर्स ही यूज़ करिए। अभी तक मैंने पॉप अंडर के साथ एक्सपेरिमेंट नहीं किया है, मैं सिर्फ बैनर एड्स को ही यूज़ करता हूँ maximum. And if possible please tell how you can earn two thousand dollars. बता दिए सर आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया है। एडवर्टीजमेंट रन करिए, traffic को जनरेट करिए अपनी वेबसाइट के ऊपर, अगर आपकी वेबसाइट में दम है। प्लस आप ये कह रहे हैं कि ए पी के डाउनलोडिंग है, एंड आई होप कि आप ऐसा कोई नल्ड ए पी के नहीं आ, सेल कर रहे हैं, अपनी सेल सॉरी डाउनलोडिंग का ऑप्शन दे रहे हैं, जो कि आई बिलीव कि इलीगल भी हो सकता है, but it is your choice, मैं आपको कुछ नहीं कह सकता। बट थोड़ा सा क्या अगर ए पी के आप कर रहे हैं तो वही ए पी के आप करिए जो प्ले स्टोर पे भी अवेलेबल है, बट फिर यूज़र आएगा क्यों आपकी ए पी के वाली साइट पे। तो कल को अगर एडसेंस का अप्रूवल भी मिल जाता है इसके ऊपर मुझे, तो वैसे ऐसी है कुछ साइट्स जैसे कोड लिस्ट हो गए जिसके ऊपर आपको एडसेंस का अप्रूवल मिला हुआ है, वो भी क्या करता है ऐसे नल्ड स्क्रिप्ट्स और प्लगइन्स आपको सेल करता है, सेल क्या फ्री में डाउनलोड करवाने का ऑप्शन देता है। अगर आप ऐसे ए पी के से करवाना चाहते हैं तो आपको मैंने डायरेक्शन दे दी है, तो आई होप आप इस डायरेक्शन को अपने अकॉर्डिंगली मोल्ड करके यूटिलाइज कर सकते हैं। मैंने आपको क्लैरिटी दे दी है। I am waiting for your videos, I am love with your all. भाई पिन कर दो brother, I love you too. और पिन मैंने अपना कमेंट कर रखा है कि उसके अंदर कल मैंने डाला था कि सारे यहाँ पे क्वेश्चन दे दो, but I love you too, thank you for your support and love. भाई मैं वीडियो में समझ ही नहीं पाया, कंप्लीट वीडियो बनाए स्टेप बाय स्टेप। ब्रदर ये स्टेप बाय स्टेप वीडियो नहीं है, ये सिर्फ मेरी स्ट्रेटेजी sharing वीडियो कि मैंने कैसे क्या किया था, जो लोग आप लोग जानना चाहते थे। Waiting from long time Ankit भाई, please go ahead and please share your exact strategy. कर दिए sir, I hope you are convinced with the strategy. मैंने आपको बता दिया exactly what I do, like what you have exactly do for achieving this type of great earning potential from Adsterra. बिल्कुल बता दिए सर, आप, आप वीडियो देखिए आपको समझ आ जाएगा बिल्कुल मैं क्या कह रहा हूँ। क्या इस मेथड से सब अर्न कर में सब कर पाएंगे ब्रदर।
बशर्ते दो चीज़ें होनी चाहिए, ऑर्गेनिक traffic होना चाहिए और जेब में थोड़ा बहुत पैसा होना चाहिए, जिससे आप आर्बिट्राज करके जेन्युइन traffic लेके आ सकें, जेन्युइन सोर्सेज से लेके आ सकें, जैसा कि मैं गूगल एड्स और फेसबुक एड्स से लेके आता हूँ। मैं सिर्फ इन दो चीज़ों पे विश्वास करता हूँ और तीन चार और नेटवर्क्स हैं जिनको मैं कम यूज़ करता हूँ बट करता हूँ, जैसे कि हो गया पिंटरेस्ट एड्स, वो हो गया कोरा एड्स, और आपका मैं रेडिट के ऊपर से भी traffic लेके आता हूँ। तो ये सब चीज़ें हैं जहाँ से मैं लेके आता हूँ। बिंग एड्स को मैं यूज़ करता हूँ, बट बिंग एड्स कभी कभी, बट जो मेजोरिटी मैं यूज़ करता हूँ आपको मैंने दिखा दिया है फेसबुक एंड गूगल एड्स। क्या अच्छा sorry waiting, thank you brother. भाई मुझे ये समझ नहीं आता कि सीपीएम टोटल ऐसे चलता है या कोई स्टेज स्ट्रैटेजी इस्तेमाल करनी पड़ती है। ब्रदर स्ट्रैटेजी इस्तेमाल करनी यही पड़ती है कि आपको उस कंट्री का यूज़र लेके आना पड़ता है जहाँ पे सीपीएम हाई मिले, जैसे कि जर्मनी, फ्रांस, तभी जाके आपकी स्ट्रैटेजी आप यूटिलाइज कर सकते हो। स्ट्रैटेजी क्या है इसमें? बेसिक सिंपल है यार, आपकी वेबसाइट पे कंटेंट है, आपको traffic लेके आना है उस कंट्री से जहाँ पे ज़्यादा सीपीएम है। ये सिंपल सी स्ट्रैटेजी है, इसमें मैं क्या समझाऊँ, आप आप खुद समझदार हैं। हेलो भाई, भाई आप ये बताओ कि हम एक ब्लॉग स्पॉट पर न्यूज़ वेबसाइट बनाकर उस पर Adsterra का हाई सीपीएम कौन कौन से फॉर्मेट फॉर्मेट आपको मैंने बता दिया है, ओनली यूज़ बैनर एड्स, और उसके बाद बैनर एड्स के बाद आप ब्लॉग ब्लॉग स्पॉट को भी प्रमोट कर सकते हैं। हालांकि आपके पास एक स्पेंडिंग आपकी जेब अलाउ करनी चाहिए, तो आप ब्लॉग स्पॉट को भी प्रमोट करके Adsterra से पैसे कमा सकते हैं, बिल्कुल कमा सकते हैं। टारगेटिंग आपको उस कंट्री करनी है जहाँ पे ज़्यादा सीपीएम है। I hope it's clear bro. आपके Adsterra चालीस के इंप्रेशन कैसे और कहाँ से आते हैं, बिल्कुल बता दिया ब्रो, traffic का सारा सोर्स बता दिया है। चालीस के क्या मैं एक एक लाख इंप्रेशंस भी लेके आता रहता हूँ। अगर मैं आपको दिखा दूँ थोड़ा सा तो साठ हज़ार इंप्रेशंस लेके आता हूँ। अभी तो अर्निंग मैंने और बढ़ाने की कोशिश करी है, आप देख सकते हैं two sixty five dollars in in a day हो रहा है अपना। और बाकी यही है, बाकी इसमें अब देखते हैं कितनी हमारी जो बचत रहती है एडवर्टीजमेंट कॉस्ट के बाद जो हमारा बचेगा, that is my earning only. ठीक है। Tell me the method which is hundred percent secure and which method, बता दिया ब्रदर, आपके इस क्वेश्चन का ऑलरेडी मैं जवाब दे चुका हूँ। तो I hope I you are convince with the solution. नहीं है तो आप टेलीग्राम में आके मेरे से बात कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। ठीक है भाई, एक और वीडियो बताएं जिसमें traffic के मेथड कौन, बिल्कुल बता दिए ब्रदर। कल को मैं डिटेल्ड वीडियोस लेके आऊँगा फेसबुक एड्स, गूगल एड्स के ऊपर। I already run, but problem ये है ना, हर कोई फ्री वाली चीज़ ढूंढता है। एक भाई, कुछ भाई क्या, एक क्या, बहुत सारे भाई मेरे से कहते हैं कि गूगल का थ्रेशोल्ड वाला अकाउंट है मेरे पास। आप फ्री सोर्सेज यूज़ कर सकते हैं ब्रदर, कब तक करेंगे? आपका दिमाग इसका मतलब सिर्फ उन्हीं चीज़ों में लगा है कि फ्री की चीज़ें कहाँ से मिल जाएँ, रादर आपका दिमाग इस चीज़ पे नहीं लगा कि मेरे ब्लॉग पे या मेरी वेबसाइट पे कितना traffic आया है, Adsterra का कितने इंप्रेशन शो हुए हैं, Adsterra का सीपीएम क्या है और मेरी अर्निंग क्या हुई है। बट रादर आप फ्री में आज भी घुसे हुए हैं, तो फ्री में जब तक ये माइंडसेट नहीं निकालोगे तो कैसे कमाओगे। एक सिक्योर अकाउंट रखो अपना, एक ही अकाउंट से सब हो सकता है। अर्निंग करके उस ऐड के एक्सपेंस को आप फुलफिल कर सकते हैं। एक्सपेंस भी तो बाद में आता है ना, पोस्ट पेड है ना गूगल एड्स में, तो जैसे पोस्ट पेड होता है तो उसके बाद आप उतना अर्निंग पोटेंशियल करो ना। जैसे कि आपने 500 डॉलर लगाया तो 500 निकालने की, रिकवर करने की कोशिश करो ताकि आप एड्स का पे कर दो, उसके बाद जो बचे वो आपका profit हो गया। फ्री के चक्कर में भाग के अपनी एनर्जी क्यों वेस्ट करते हो।
ठीक है। Adsterra पे आर्बिट्राज में टोटल कितना स्पेंड हुआ बता दिया सर, अप्रॉक्स पाँच सौ छः सौ डॉलर, इससे ज़्यादा नहीं जाता है। और एक्चुअल traffic सोर्स आपने कहाँ से लिया, फेसबुक या कहीं? मेजोरिटी गूगल एड्स और फेसबुक एड्स से सर, ठीक है। I am love with your teaching but please next video में इंग्लिश ट्रांसलेशन। ये एक वीडियो डिले करने वाला क्वेश्चन हो गया। I would try to add the English translations in the video and I am thank you for your love and support brother. Sir आप किस मेथड्स का यूज़ करके इतना इनकम करते हैं? बता दिया सर, आर्बिट्राज मैं करता हूँ, जेन्युइन तरीके से आर्बिट्राज करता हूँ, सस्ते एड नेटवर्क्स को नहीं पकड़ता हूँ, जेन्युइन traffic सोर्स वाले एड नेटवर्क से मैं traffic को पुल करता हूँ। सर Adsterra से विड्रॉल का वीडियो बनाए, इसमें वीडियो क्या बनाना है ब्रदर? विड्रॉ तो मैं करके दिखा चुका हूँ, उसमें कुछ नहीं करना होता, पेमेंट ऑप्शन अपना डालना होता है और वो एक सबसे अच्छी बात है, हर पंद्रह दिन में आपको पेमेंट मिल जाती है। This is the best thing about Adsterra. ठीक है ब्रदर, आपकी जो एक मंथ की जर्नी है उस पर डिटेल्स में बताइए कि आपने कितनी इन्वेस्ट करी। बता चुका हूँ सर, I hope आपका क्वेश्चन रिजॉल्व हो गया। Adsterra में जो आपने अर्निंग करी है उसकी कंप्लीट डिटेल्स का पक्का कल बताना, बता दिया है। और डिले नहीं चलेगा महाराज, बिल्कुल नहीं चलेगा महाराज भाई। यस ठीक है भाई, फ्रॉम पाकिस्तान प्लीज़ ऐसा कोर्स पे पेड कोर्स भी किया, पचास हज़ार का लगा लगा चुका, बट एक डॉलर भाई पचास हज़ार ऐड पे लगा दिए होते, एक डॉलर क्या कई हज़ार डॉलर कमा लिए होते। बट पता नहीं कोर्सेज में क्या रखा है, क्या है कोर्स के अंदर बताओ ना मेरे से, क्या है कोर्स, क्या है, होता क्या है कोर्स, क्या होता है? हद हो गई। सिंपल सर, फट सिंपल सी एक बात किसको नहीं समझ आ सकती कि कं, उस कंट्री से traffic लेके आना है जहाँ पे ज़्यादा सीपीएम मिलता है, यानी कि टीयर वन कंट्रीज से, उनको हमारे कंटेंट पे एक एंगेजिंग कंटेंट बनाना है कि वो पढ़ने में मजबूर हो जाए, ये नहीं कि कुछ भी कचरा भर दिया और traffic लेके आए और दो सेकंड में यूज़र गायब। कम से कम इतना तो कंटेंट रखो कि बीस सेकंड का एक मतलब यूज़र वहाँ पे स्टिक करके कुछ पढ़ने की कोशिश करे, उसको ऐड तो शो हो, उसी ऐड से कमा लोगे। इसमें क्या कोर्स करना है मुझे बताना इस कौन सा कोर्स है जरा डिटेल में प्लीज़ मेरे को टेलीग्राम में आके कोर्स बताओ यार, क्या होता है कोर्स में, ऐसा कौन सी स्ट्रेटेजी बताई जाती है, एक्सटेंशंस कैसे लगाते हैं, ये सब है क्या कोर्स के अंदर? क्योंकि ऑर्गेनिक तरीका तो यही पता है मेरे को, बाकी आपकी विश। सर सर अगर आप कोर्सेज करा देते हैं तो बहुत, मैं अगर कोर्सेज करा देता हूँ तो मैं फिर फीस लेता हूँ, और फीस लूँ आप लोगों से, क्या है इस कोर्स में, मैं किस बेसिस पे फीस लूँ? मैं ऐसे ही यार इसमें कर दिया करो पेटीएम वेटीएम नंबर डाल देता हूँ, और आप लोगों को इतना ही कोर्स करने का शौक है, खाली ऐसे ही कर दिया करो, मैं अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन लेके आता रहूँगा यार। मैं क्या कोर्स करवाऊँगा आप लोगों को। भाई आपका traffic रोज सोर्स लाजमी बताना, ब्रदर बता दिया आपको। आप हाई सीपीएम लेने का तरीका कोई रॉकेट साइंस नहीं है यार, टीयर वन कंट्रीज़ को आप टारगेट करिए और हाई सीपीएम आपको मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा। इतना ज़्यादा रीच कैसे गेन किया था फेसबुक पर 118 इंडियन रुपीज़ में?
ब्रदर वो मैंने एक्सपेरिमेंट रन किया था, आपके सामने रिजल्ट था। अगर आप चाहेंगे मैं फिर से ऐड को रन कर दूंगा, ठीक है। रीच गेन करना फेसबुक का मैंने आपको दिखा दिया है। फेसबुक में आपको एक ऐड का कैंपेन का मैं दिखा देता हूँ। 118 पे ही रुके हुए यार, या तो सात सात हज़ार रुपये भी स्पेंड हुए, एक ही बात को पकड़ के क्यों झूलते रहते हो आप? अर्निंग पोटेंशियल देखिए, इन चीज़ों में नुक्स वुक्स निकालने से कोई फ़ायदा नहीं है। आप अर्निंग लगाइए, आप बचत करिए। एक होता है बनिया दिमाग, इतना पैसा लगाया, इतना पैसा आया, बीच में जो बचा वो मेरी अर्निंग। सिंपल सा फंडा है, यही मेरे कोर्स है, यही इस कोर्स की आपको जो मैं कह सकता हूँ कि सबसे बड़ी लर्निंग है आप लोगों के लिए। इतना लगाना है, इतना आना है, बीच में जो बचा वो मेरी अर्निंग है, दैट्स इट. इससे ज़्यादा कोर्स में कुछ भी नहीं है। यही एक चैप्टर के अंदर यही दो तीन लाइनों का कोर्स है ये। सीपीएम बहुत लो मिलती है, high CPM brother, CPM country wise मिलती है। Adsterra सपोर्ट से आप बात कर लीजिए, वो आपको बता देंगे किस कंट्री को आप टारगेट करिए, वहाँ पे आपको सीपीएम मिलेगा, आप एड्स को रन करिए। बाकी मैं एक एड्स का प्लेटफॉर्म, मुझे पता है हर कोई भाई, मैं इसलिए नहीं बताता ये ये सब ट्रिक्स इसलिए नहीं बताता क्योंकि हर कोई एड्स में पैसा नहीं लगा सकता। कल को मैं एक कॉमन एड्स प्लेटफॉर्म लेके आ रहा हूँ जिसके ऊपर जिसकी जो श्रद्धा होगी एक डॉलर, दो डॉलर, तीन डॉलर, वो एड्स को रन कर सकता है, चाहे वो गूगल एड्स हो, फेसबुक एड्स हो, बिंग एड्स हो, रेडिट हो, पिंटरेस्ट हो, बिडवाइजर हो। आप लोगों के हिसाब से जो भी एड प्लेटफॉर्म आप चुनोगे, my team will make sure कि आपका एड रन कर दिया जाए। और अगर आपकी कोई भी अर्निंग होगी तो मुझे आप लोगों से ज़्यादा खुशी होगी कि मेरी वजह से कोई अर्न कर पाया है, दुआएं देंगे आप लोग। टैबुला का traffic आर्बिट्राज करो brother, Taboola is too much expensive और गूगल के सामने मैं टैबुला को कुछ नहीं समझता और आप लोगों को भी नहीं समझना चाहिए। Okay, how to drive daily three to five premium country, three to five K brother मेरा तो पाँच हज़ार एक वेबसाइट से ऑर्गेनिक traffic आ रहा है, तो आप समझो ना थ्री टू फाइव के तो आप एडवर्टीजमेंट लगा के भी कर सकते हो, उसमें कोई बहुत बड़ा वो नहीं है रॉकेट साइंस। मिलियन मिलियन ऐसे लोगों को मैं जानता हूँ जिनका तो ऑर्गेनिक मिलियन में है यार। ये कहाँ तीन चार हज़ार, तीन चार पाँच हज़ार की सोच लेके बैठे हो, सोचोगे बड़ा तभी मिलेगा कुछ। नब्बे परसेंट की तैयारी करता है कोई बच्चा अगर स्कूल के अंदर, तब जाके वो सत्तर परसेंट अचीव करता है। तो ऐसे ही इसके अंदर भी आपको तैयारी करनी है। अंकित भाई Adsterra से आपने एक मंथ चैलेंज जहाँ से शुरू किया उसकी प्लेलिस्ट वीडियो बना बनी हुई है ब्रदर, सारी प्लेलिस्ट बना रखी है, उसमें आप जाके डेली डे वाइज उसके अंदर चेक कर सकते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को देखिए, शेयर करिए। प्यार मेरे को अब यूट्यूब पे पहले तो सिर्फ टाइम पास के लिए आया था, अब अच्छा लगने लगा है आप लोगों से बात करते हुए। Thank you for your love and support. तुझको एक मंथ से सब्सक्राइब किया हुआ, Adsterra वाली नहीं बनाई, बस अपने व्यूज़ बढ़ा रहा है। भाई आपने एहसान किया मेरे को चैनल को सब्सक्राइब करके, और still lots and love to you. <laughs> इससे ज़्यादा मैं क्या बोलूँ। ठीक है भाई, ये थे आपके सारे क्वेश्चंस और आई होप कि मैं इसके अंदर सॉल्यूशंस देने में कुछ हद तक सक्षम हुआ हूँ। बाकी अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं तो kindly reach me out on the Telegram और यूट्यूब कमेंट्स के अंदर। और कोई भाई प्यार करे, कोई भाई नफरत करे, सबको प्यार है मेरी तरफ से। Love you brothers, show some support, share the video, like the video, comment on the video, subscribe to my channel. फिर मिलता हूँ आगे वीडियोस में, ऑर्गेनिक मेथड्स लेके आऊँगा, कैसे ऑर्गेनिक traffic आप बढ़ा सकते हैं ताकि कल को पैसा रहे या ना रहे, traffic तो आता रहेगा, अर्निंग तो चलती रहेगी, ठीक है। ये मेन चीज़ पर फोकस करो आप। आज पैसा है तो आप आर्बिट्राज कर सकते हो, आपको उस दिन के लिए भी मेक श्योर करना है, उस दिन के लिए भी तैयार रहना है। हो सकता है भगवान न करे किसी के पास कोई दिक्कत आ जाए और पैसा ना रहे, फिर आप क्या करेंगे? अगर ऑर्गेनिक traffic नहीं रहेगा तो अर्निंग हो जाएगी स्टॉल, और फिर जाएंगे जॉब की सर्च चालू करेंगे, इंटरव्यूज देंगे, जॉब करेंगे। तो इस चीज़ से बचना है। कल सिक्योर करिए, पहले फ्यूचर सिक्योर करिए, उसके बाद अर्निंग तो आता जाता रहेगा। Focus on your process, result की चिंता मत करिए, और रिजल्ट की चिंता नहीं करेंगे तो कल आपका अच्छा रहेगा। मार्क माय वर्ड्स, ये आपके भाई का आपसे वादा है। मिलता हूँ आगे फिर किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Till then keep learning, keep earning, bye, take care.